आज मैं काली मसूर की दाल बना रही हूँ। तो इसमें मैंने दो कप काली मसूर की दाल ले ली है और इसको आ, मैंने धो के अच्छे से कुकर में डाल दिया है। अब इसमें एक चम्मच मैंने नमक डाला है और थोड़ी सी इसमें हल्दी डाली है और एक चम्मच के बराबर मैंने इसमें तेल डाला है और तीन ग्लास मैंने पानी डाले हैं। मतलब पानी हमारा इतना होना चाहिए दाल से थोड़ा सा ए हाफ़ उंगली हमारी जो है हम डिप करके देखेंगे तो उतना मतलब पानी ऊपर होना चाहिए दाल के। और इसमें मैंने ये थोड़ा सा तेल डाल दिया है और ये इसका ढक्कन इसका अच्छे से बंद कर दिया। काली मसूर की दाल बहुत अच्छी लगती है। अब मैंने इसमें क्या किया है कि एक सीटी मैंने तेज़ गैस पर हाई फ्लेम पे लगाई है और तीन सीटी मैंने इसमें मीडियम फ्लेम पे लगाई थी। ठीक है, अब इसमें वो जब हमारी दाल उबल चुकी है तो इसमें मैंने तेल लिया, तेल में सारे खड़े मसाले और खड़े मसाले डाले, जीरा डाला और प्याज को मैंने लंबा लंबा कट करके इसमें डाल दिया। इसको बस हल्का ही थोड़ा सा ही हमें फ्राई करना है प्याज को। इसमें मतलब थोड़ी कमी प्याज अच्छी लगती है, ज़्यादा कम, ज़्यादा भुनी हुई नहीं। अब मैंने इस ग्लास में थोड़े से लहसुन ले लिए हैं और थोड़ा सा एक इंच के करीब इसमें अदरक ले लिया है और थोड़ी सी हरी मिर्च ले ली है और इसको बेलन की हेल्प से मैंने इसको अच्छे से क्रश कर लिया है। ग्लास में थोड़ा अच्छे से हो जाता है इसलिए और मैंने इसमें ये तेल में इसको डाल दिया। इससे एक अलग ही फ्लेवर आता है। अगर हम अलग अलग डालेंगे तो अलग उसका टेस्ट अलग होता है और अगर एक साथ हम इन सब कुछ मिक्स करके क्रश करेंगे तो उसका टेस्ट अलग होता है। अब इसमें मैंने टमाटर डाल दिए। टमाटर के बाद नमक डालना ज़रूरी होता है ताकि अच्छे से वो पक जाए और इसको तब तक पकाए तो जब तक ये पूरा अच्छे से टमाटर हमारा अच्छे से मैश हो जाए। टमाटर जब अच्छे से पक जाता है तो उसका टेस्ट अलग ही आता है। अगर हम नहीं पकाएँगे तो टेस्ट में थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है, इसलिए इसको अच्छे से हमने पका दिया और जो हमारी जो दाल थी वो मैंने इसमें डाल दी। अब थोड़ा सा इसमें ही पानी और डाल दिया है। अब इसको कम से कम छः से आठ मिनट तक इसको लो, मीडियम से लो फ्लेम में धीरे धीरे इसको पकने देंगे, क्योंकि जितनी दाल हमारी धीमी गैस पे पकेगी उतना टेस्ट इसका और ज़्यादा इन्हेंस होता है। और इसमें थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाल दिया है, ये टोटली ऑप्शनल है।
धीरे धीरे इसको चलाते रहेंगे ताकि बीच हमारी ये दाल है जो नीचे चिपके ना। अब इसमें बॉयल स्टार्ट आ हो गया है। अब इसमें मैंने एक चम्मच के बराबर इसमें घी डाल दिया है, देसी घी, जिससे हमारी दाल का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आप घी की जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में एक थोड़ा सा हरा धनिया मैंने इसको कट करके डाल दिया है। इस तरीके से दाल बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको कोई भी मेरी वीडियो में कुछ प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए कि मैं क्या और कैसे इसको इम्प्रूव कर सकूँ। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much friend. Okay, thank you friend.